तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने ही चैनल govt information पर। तो दोस्तों फिर से मैं एक नया वीडियो लेकर आया हूं anganwadi sevika और सहायिका के लिए। अगर आप भी घर बैठे ऑनलाइन anganwadi sevika और सहायिका का अगर ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप और सारी जानकारी मैं यहाँ पर प्रोवाइड करूँगा, जिसकी मदद से आप यहाँ से ऑनलाइन जो होती है anganwadi sevika और सहायिका का फॉर्म आप फिलअप कर सकते हैं। तो अभी जो anganwadi sevika के लिए यहाँ पर तीन पोस्ट निकली हुई है, एक ए डब्ल्यू एच यानी कि आंगनवाड़ी हेल्पर और ए डब्ल्यू टी यानी कि आंगनवाड़ी टीचर और एक होता है मिनी आंगनवाड़ी टीचर। तो ये तीन वैकेंसी निकली हुई है, तो आप इस तीनों पद पर आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो कैसे करनी है, ठीक है, और किस तरह से आपको अप्लाई करनी है, तो जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके उसके घंटी बटन को भी ऑन ज़रूर कर देना है, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा देरी नहीं करते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्त सबसे पहले करना है कि आपको सबसे पहले आपको इस पेज पर आनी है। इस पेज का लिंक यानी कि इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आप जैसे वहाँ पर क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है जो आपको यहाँ पर जाननी है, ठीक है। इस वेबसाइट से आने से पहले आपको कुछ ज़रूरी जानकारी होनी चाहिए, जैसे के पास अगर आप जिसका भी अप्लाई कर रहे हैं, ये जो फॉर्म है सिर्फ जो वोमेन होती है वही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपके पास होना चाहिए टेन क्लास का मार्कशीट और एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए। अगर आप नाइन या फिर सॉरी एट क्लास में अगर पढ़े हो तो फिर आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं। मिनिमम आपका टेन क्लास का मार्कशीट और एडमिट कार्ड आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि आपको यहाँ पर आपका स्कैन कॉपी आपको यहाँ पर अपलोड करनी होती है। यहाँ पर एज का रिक्वायरमेंट करी गई है इक्कीस और पैंतीस ईयर के बीच में अगर आपकी एज है तो आप यहाँ सिंपली फॉर्म के अप्लाई कर सकते हैं। एस सी एस टी के लिए यहाँ पर बोली गई अठारह और इक्कीस साल के बीच में है तो वो सिंपली उसको year candidate are not available और अप्लाइड, जिसमें अठारह और इक्कीस साल के बीच में अगर हो किसी का तो फिर उसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इक्कीस से ज़्यादा होना चाहिए तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक कंडीशन रखी गई है। कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करना है तो आपको यहाँ पढ़ना चाहते हैं तो आप इसको स्टेप बाय स्टेप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको नीचे आना है और आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे दिख रही है कि please click here to fill your application form, तो आपको यहाँ पर क्लिक करनी है। तो दोस्त यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं कि आंगनवाड़ी सेंटर डिटेल्स के सामने यहाँ पर इस तरह का कुछ आपके सामने फॉर्म आती है। सिंपली आपको इस फॉर्म को दे सकते हैं, ये जो फॉर्म है आपको इस फॉर्म को पूरी तरह से आपको फिलअप करनी होंगे। यहाँ पर कौन कौन सी आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करनी है मैं सारा कुछ जानकारी आपको वीडियो के माध्यम में दूंगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। आपको फॉर्म भरने में किसी तरह कोई भी गलती नहीं होगा और आप सिंपली फॉर्म भर के यहाँ से ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पर दिख रही है कि पोस्ट अप्लाइंग, तो आपको यहाँ पर क्लिक करनी है और आपको यहाँ पर तीन पोस्ट दिख रही है, आंगनवाड़ी टीचर और मिनी आंगनवाड़ी टीचर और आंगनवाड़ी हेल्पर, जैसे कि मैंने पहले तो आपको बताया, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर किसी एक पर सेलेक्ट करनी है।
सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से रहते हैं। सॉरी मैंने आपको बताना भूल गया, ये जो मैं आपको फॉर्म भर के बता रहा हूँ ये सिंपली तेलंगाना स्टेट से है। अगर आप जो भी तेलंगाना स्टेट से रहते हैं सिंपली आप इसको जो जिस तरह का अपना प्रोसेस बता रहा हूँ उसी तरह का आप यहाँ से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट कोई सिलेक्ट कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ किसी एक को। यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर दिख रही है कि date for receiving application, date for close district, यानी कि इस डिस्ट्रिक्ट में जो है ना anganwadi sevika यानी कि टीचर के लिए यहाँ पर फॉर्म क्लोज हो चुकी है। तो आप तेलंगाना के और भी किस डिस्ट्रिक्ट से रहते हैं तो आप सिंपली यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं और देख सकते हैं किस डिस्ट्रिक्ट में अभी ये फॉर्म अवेलेबल है और किस डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पर ये एप्लीकेशन अप्लाई हो रही है। तो सिंपली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आदिलाबाद जो है यहाँ से अप्लाई नहीं कर सकते हैं हम। तो ठीक है, तो मैं आपको यहाँ पर प्रोसेस बता दे रहा हूँ जिसकी मदद से आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रोजेक्ट पर सेलेक्ट करनी है, तो प्रोजेक्ट सेलेक्ट यहाँ पर अभी नहीं आ रहा तो आपको कर लेनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेंटर आपको जिस आंगनबाड़ी की अप्लाई करनी है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पर दिख रही है कि एप्लीकेंट का नाम, यानी जिसके नाम से फॉर्म के अप्लाई कर रहे हैं, सिंपली आपको यहाँ पर एप्लीकेंट का नाम लिखनी है। और अगर एप्लीकेंट का मेरे शादी हो चुका है तो आपको यहाँ पर उसका हस्बैंड का नाम लिखनी है। उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेंट का मोबाइल नंबर डालनी है, ठीक है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर इसके राइट साइड में आनी है और राइट साइड में आने के बाद आपको यहाँ पर एप्लीकेंट का जो फादर है, फादर का नाम आपको फिलअप करनी है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो आधार कार्ड की नंबर है आपको यहाँ फिलअप करनी है। उसके बाद आपकी जो एड्रेस है आपके आधार कार्ड के अनुसार या फिर आपके आपको यहाँ पर फिलअप करनी है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर विलेज वार्ड, आप जिस भी आपका जो एड्रेस है आपका फिलअप करनी है। उसके बाद आपकी ये जो फ़ोटो है, सॉरी यहाँ पर रेसिडेंट सर्टिफिकेट, यानी कि जो आपका होती है रेसिडेंट सर्टिफिकेट, यानी कि होता है आवासीय प्रमाण पत्र जिसको बोला जाता है, आपको सिंपली यहाँ पर इसको अपलोड कर देनी है जेपीजी फॉर्म में, ठीक है। अब फाइल आपका कम से कम एक सौ के बी से लेस होना चाहिए, यानी कि अंठानवे के बी, नाइन्टी के बी ऐसा होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपको अगर एस सी एस टी का या फिर S C S T sorry बोल रहे हैं पी एच कैटेगरी, और अगर आप किसी तरह का कोई भी विकलांग हो अगर उसका छूट लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। और आपको यहाँ पर एस सी एस टी में अगर छूट लेना चाहते हैं तो उसके बाद आपके सामने यहाँ पर फाइल को अपलोड कर देनी है। कास्ट सर्टिफिकेट आपको यहाँ से अपलोड करनी है। एस सी एस टी के लिए कास्ट होता है ना, तो सिंपली कास्ट सर्टिफिकेट कहाँ से आपको यहाँ से अपलोड करनी है। उसके बाद यहाँ पर और भी कोई माइनॉरिटी आप छूट चाहते हैं तो आपको यस पर क्लिक करनी है, अगर छूट नहीं चाहते हैं तो नो पर आपको क्लिक करनी है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे दिख रही है कि ईयर ऑफ पासिंग, यानी कि टेन क्लास आप किस साल पास कर रहे हो आप, तो आपको यहाँ पर अपना पासिंग ईयर सेलेक्ट करनी है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर दिख रही है कि अपने टेन क्लास में जब पास किया था आपका परसेंटेज क्या था, यानी कि मार्क में था या फिर जी पी ए में था या फिर ओपन एस एस सी में था या फिर ओपन सी जी पी में था। तो उसके बाद आपको मार्क में था तो मार्क सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपका यहाँ पर कितना मार्क आया था आपको यहाँ पर मार्क लिखनी है, ठीक है। और कितना मार्क कितना परसेंटेज या सी जी पी ए होता है आपको यहाँ पर इसको लिखनी है। लिखने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करनी है आपका डेट ऑफ बर्थ जो आपकी एज पर एडमिट कार्ड के में आपका मेंशन करी गई है, आपको यहाँ पर इसको फिलअप करनी है। उसके बाद आपकी यहाँ पर एज कितनी हो रही है अभी आपको यहाँ पर लिख देनी है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर टेन क्लास का जो सर्टिफिकेट है, ठीक है, जो आपका होती है टेन का सर्टिफिकेट आपको यहाँ से अपलोड करनी है, ठीक है। अपलोड करने के बाद आपको नीचे आता है क्वालिफिकेशन। अगर आप टेन क्लास से और भी ज़्यादा पढ़े हो जैसे कि इंटरमीडिएट या डिग्री ग्रेजुएशन, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर टेन ही तक आपका लिमिट है तो आपको यहाँ पर नोन पर क्लिक करनी है।
उसके बाद आपको यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग देखना है कि किस साल आपने इंटर करे थे। तो इंटर करने के बाद आपको जिस भी साल में इंटर करे हो आपको यहाँ पर इसको सिलेक्ट करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं नॉन किया तो यहाँ पर मैं इंटर भी कर देता हूँ, चलो। उसके बाद आपको यहाँ पर देखना है कि सर्टिफिकेट आपको यहाँ से अपलोड करनी है इंटर का, ठीक है। यहाँ पर भी वो मेंशन करिए कि आपको यहाँ पर लगभग सौ के बी का होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर दिख रही है कि अगर आप विडो हो, ठीक है, तो विडो हो तो आपको यहाँ पर यस पर क्लिक करना है, अगर नहीं है तो नो पर क्लिक करनी है। अगर यस अगर आप हो तो यहाँ पर आपको एक फ़ोटो अपलोड करनी है, अगर नहीं तो आपको फ़ोटो अपलोड करनी नहीं होती है, ठीक है। नीचे दिख रही है कि आपको यहाँ पर दिख रही है कि एप्लीकेंट ऑर्फन, अगर आप जो भी एप्लीकेंट अप्लाई कर रहे हैं अगर वो अनाथ है, ऑर्फन है, तो यहाँ पर यस पर टिक करनी है, अगर नहीं है तो नो पर क्लिक करनी है। अगर आप हो तो यहाँ से आपको यहाँ पर ऑर्फन का जो सर्टिफिकेट है आपको यहाँ से अपलोड करनी है। जिस ऑर्फन से इंस्टीट्यूट से आपको यहाँ पर मिला है आपको उसी इंस्टीट्यूट से आपको ऑर्फन कागज़ बनाना है, अपलोड कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेलेक्ट वाला ऑप्शन पर दिख रही है, बोले कि डिफरेंट एबल, अगर आप कुछ भी और भी एबिलिटी हो तो आपको यहाँ पर यस कर सकते हो और नहीं तो नो पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रीव्यू दिख रही है, आपको यहाँ पर क्लिक करके इस फॉर्म को सबमिट कर देनी है। इस फॉर्म को सबमिट करने के बाद आपका जो फॉर्म है बिल्कुल सबमिट हो जाता है। तो इस तरह से बिल्कुल आप anganwadi sevika या सहायिका फॉर्म को ऑनलाइन घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक बने रहिए इस चैनल के साथ। Thank you, take care, bye bye.